आज हम लोग बात करेंगे हाइपरटेंशन होने पर डॉक्टर नमक ना खाने का सलाह क्यों देता है और इस केस में नमक हमारे शरीर पर क्या असर डालता है। दोस्तों, हाइपरटेंशन को लेकर कई लोगों के मन में कई गलत धारणाएं होते हैं, यानी भ्रम होते हैं, जैसे कि हाइपरटेंशन ठीक हो जाता है। हाइपरटेंशन में आप सफ़ेद नमक के अलावा कोई भी नमक खा सकते हैं। अगर आपके पुरखों में किसी का हाइपरटेंशन है तो आपको भी ज़रूर हाइपरटेंशन होगी, चाहे आप कुछ भी कर ले। तो ये सब गलत धारणाएं जो है लोगों के मन में भ्रम है, ये दूर होना बेहद ज़रूरी है। तो आज का वीडियो में हम लोग इन सब को लेकर चर्चा करेंगे, तो बने रहिए वीडियो के अंत तक। दोस्तों, सबसे पहले बात करेंगे हाई ब्लड प्रेशर यानी हाइपरटेंशन है क्या। दोस्तों, हमारे शरीर में एक कार्डियोवास्कुलर सिस्टम होता है जिसमें लंग्स, हार्ट और ब्लड वेसल आता है और ब्लड वेसल हमारे पूरे शरीर में रक्त की संचार करता है, जिससे हमारे शरीर को एनर्जी मिलती है। तो उस ब्लड वेसल के वाल पर जो प्रेशर होता है उसको हम लोग ब्लड प्रेशर बोलते हैं। वो 120 बाई 80 होता है। 120 और 80 ये क्या है? तो एक है सिस्टोलिक प्रेशर और दूसरा है डायस्टोलिक प्रेशर। यानी जब हमारे हार्ट पंप करते हैं तो इससे हमारे पूरे शरीर में रक्त की संचार होती है, वो प्रेशर ज़्यादा होता है, उसी को हम लोग सिस्टोलिक प्रेशर बोलते हैं। और रक्त जब वापस हार्ट में लौट के आता है तो उसे हम लोग डायस्टोलिक प्रेशर कहते हैं। लेकिन ये प्रेशर जब बढ़कर 140 बाय 90 होता है या इसके ऊपर होता है तो उसे हम लोग कहते हैं हाई ब्लड प्रेशर यानी हाइपरटेंशन। दोस्तों, हाइपरटेंशन एक ऐसा बीमारी है जो आज के दिन हर घर पर पहुंच चुका है। दुनिया में जितनी भी पॉपुलेशन है उसके 20% पॉपुलेशन हाइपरटेंशन से पीड़ित है। दुनिया में कितना पॉपुलेशन है? लगभग साढ़े सात बिलियन यानी साढ़े सात सौ करोड़। और आप जानकर हैरान होंगे, इसमें करीब करीब डेढ़ बिलियन यानी डेढ़ सौ करोड़ लोग हाइपरटेंशन से पीड़ित है। यानी आपके आसपास जो लोग घूम रहे हैं उनमें से पाँच में से एक व्यक्ति हाइपरटेंशन से पीड़ित है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं आज के दिन में हाइपरटेंशन को रोकना कितना ज़रूरी है। तो आज का वीडियो में हम लोग हाइपरटेंशन से जुड़ी कई भ्रम के बारे में बात करेंगे जो दूर होनी चाहिए। सबसे पहला भ्रम है हाइपरटेंशन ठीक हो जाता है। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें, हाइपरटेंशन एक क्रोनिक बीमारी है और लाइफस्टाइल से जुड़ी है, इसीलिए लाइफ लॉन्ग ये बीमारी रहता है, कभी भी ठीक नहीं होता। अगर कोई आपको बताता है इस दवाई से हाइपरटेंशन ठीक हो जाएगा तो कभी ठीक नहीं होगा। अगर आप लाइफस्टाइल को सुधारेंगे तो आप हाइपरटेंशन को मैनेज कर सकते हैं, इसीलिए मैनेजेबल डिजीज़ है या क्रोनिक डिजीज़ है।
दोस्तों, बीमारी दो किस्म का होता है, एक एक्यूट डिजीज और दूसरा है क्रोनिक डिजीज। जैसे मान लो आपको बुखार हुआ है, आप दवाई लिया है और आपका बुखार ठीक हो गया, तो ये है एक्यूट डिजीज, यानी जो बीमारी दवाई से ठीक हो जाता है उसको हम लोग एक्यूट डिजीज कहते हैं। और जो बीमारी लंबे समय तक चलता है यानी जीवन भर चलता है, आप उसे एक बार दवाई खाकर ठीक नहीं कर सकते, आपको जीवन भर मैनेज करने की ज़रूरत है, कंट्रोल करने की ज़रूरत है। जैसे कि डायबिटीज़, हाइपरटेंशन, थायराइड और इसके अलावा कोलेस्टेरॉल, यूरिक एसिड, ये सब बीमारी में आप जितना दिन जीवित रहेंगे उतना दिन आपको मैनेज करके, कंट्रोल करके जीवित रहना पड़ेगा। हाइपरटेंशन के बारे में दूसरा जो बड़ा भ्रम है वो है अगर आपके पुरखों में किसी को हाइपरटेंशन है, इसका मतलब आपको भी होगा, आपके हाथ में नहीं होता, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप इसको प्रिवेंट कर सकते हैं अगर आप अच्छी लाइफस्टाइल जीते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, स्ट्रेस कम लेते हैं, तो ये लाइफस्टाइल बीमारी है। लाइफस्टाइल को सुधार कर आप इसे रोक भी सकते हैं। तीसरा भ्रम है हाइपरटेंशन एक छोटी मोटी चीज़ है, इसे लेके ज़्यादा घबराने वाली कोई बात नहीं। लोगों के अंदर ये एटीट्यूड होता है, तो ये एटीट्यूड जो है ये गलत है, क्योंकि हाइपरटेंशन को लेकर घबराने वाली बात शायद ना हो, लेकिन सोचने वाली बात ज़रूर है। हाइपरटेंशन का इंस्टेंट असर जो है वो शायद कम होता है, लेकिन लंबे समय तक अगर आप हाइपरटेंशन को पालते हैं तो इससे आपके शरीर के कई महत्वपूर्ण अंगों को नुकसान पहुंचाता है, खासकर किडनी और आँखों को। क्योंकि हाई ब्लड प्रेशर से आपका ब्लड वेसल का जो लचीलापन है वो कम होता है। ब्लड वेसल स्टीफ होने के कारण उस अंगों के अंदर ब्लड फ्लो घट जाता है, जिसके कारण धीरे धीरे करके वो अंग डैमेज हो जाते हैं और हार्ट को भी नुकसान पहुंच सकता है। चौथा जो भ्रम है वो है ब्लड प्रेशर बढ़ने पर यानी हाइपरटेंशन होने पर पता लग जाता है। दोस्तों, ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि ज़्यादातर केस में हाइपरटेंशन का कोई सिम्टम नहीं होता। अगर ब्लड प्रेशर आपका बहुत ज़्यादा बढ़ जाए तो इस केस में आपको चक्कर आ सकती है और आपका नाक मुँह से खून आ सकता है। इसके अलावा आपको नींद लेने में दिक्कत हो सकती है और आपका चेस्ट जो है उसमें थोड़ा बहुत पेन होता है, लेकिन ज़्यादातर केस में इसका सिम्टम नहीं होता। आपको तब पता चलेगा जब आप मेज़र करने जाएंगे। और पांचवा जो सबसे बड़ा भ्रम है, हाइपरटेंशन के केस में आप सफ़ेद नमक को छोड़कर sea salt, rock salt, black salt या दूसरा कोई भी किस्म का सॉल्ट ले सकते हैं। तो दोस्तों, ऐसा नहीं है, हर एक किस्म के सॉल्ट में एक ही तरह का केमिकल होता है, इसलिए कोई भी सॉल्ट आपके ब्लड प्रेशर को बढ़ा सकता है।
लेकिन हाइपरटेंशन के केस में डॉक्टर नमक लेने से क्यों मना करता है? क्योंकि नमक एक ऐसा चीज़ है, अगर आप लेते हो तो ये हमारे शरीर में ज़्यादा पानी एब्जॉर्ब करता है। अगर आप गौर करते हैं तो देखेंगे कोई भी नमकीन चीज़ या फास्ट फूड जिसमें नमक की मात्रा ज़्यादा है, अगर आप खाएंगे तो उसके बाद आपको ज़्यादा प्यास लगती है। नमक हमारे शरीर में पानी को एब्जॉर्ब कर कर पानी का वॉल्यूम को बढ़ाने के वजह से ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है। इसी कारण डॉक्टर हाइपरटेंशन के केस में नमक कम खाने का सलाह देता है। तो दोस्तों, कितना नमक ले? आप एक दिन में पाँच ग्राम नमक ले सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं। अगर आप ज़्यादा लेंगे तो आपका ब्लड प्रेशर हाई हो सकता है, जो आपके किडनी, आँखों और हार्ट के लिए बिल्कुल ठीक नहीं है। उम्मीद है दोस्तों वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा। आज के लिए यहीं तक, धन्यवाद।